हाँ, नहीं मुझे लगता था मुझे लगता है कि उससे बचाया बचाया जा सकता था, उससे बचा जा सकता था।
इस विषय पर?
ये एक इर्रेस्पांसिबल बिहेवियर था। देखिए, इसको नाम लेके हम जब लेते हैं तो इसमें काफी लोग, सारे लोग डिफेंसिव हो जाते हैं, क्योंकि जैसे ही आप तब्लीगी जमात बोलते हैं तो उसमें एक खास लगता है कि हम किसी खास तबके को अटैक कर रहे हैं। मेरा मेरा कहना का मतलब ये नहीं है कि आज कोई भी आ, अभी हाल में ही एक निहंग ने एक एसआई का हाथ काट दिया था, तो कितने लोग उसके पीछे हम गए थे।
बिल्कुल, पटियाला में।
आज कोई भी शादी जो करता है वो अगर उसमें ज्यादा भीड़ होती है तो उनको कैसे वो पूरा वायरल हो जाती है उनकी पिक्चर्स। मगर ये है कि वो भी नहीं होनी चाहिए थी जमात, वो नहीं होनी चाहिए थी, जबकि इस तरह का हमारे देश में जो कानून है उस समय ये गलत हुआ।
आप आपके साथ बॉलीवुड में है सलमान खान, उन्होंने बोला उन्होंने बोला ये डॉक्टरों पर हम पत्थर क्यों मार रहे हैं, ये पुलिस वाले जो हमें बचा रहे हैं उन्हें हम पत्थर क्यों मार रहे हैं,
पर प्रॉब्लम क्या होती है कि जैसे उस इससे बड़ा अपराध आज की डेट में, आज के माहौल में इससे बड़ा अपराध कोई हो ही नहीं सकता है।
क्यों हम थूक रहे हैं इन पर?
कोई भी जो मार रहा है उनको तो ऐसा लताड़ के अंदर करना चाहिए कि मतलब जिसका कोई जो एग्जाम्पल बनना चाहिए।
सिर्फ ये नहीं थूक रहे हैं,
हमारे देखिए, हम, हम उस देश के वासी हैं कि जिसमें हमें बताया जाता है बचपन से कि पहले भगवान होता है और दूसरे नंबर पर डॉक्टर होता है।
शौच कर रहे हैं,
तो जो हमारी जान बचाता है हम उस पर कैसे किसी किस्म का हमला कर सकते हैं?
सिर्फ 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 मार नहीं रहे हैं पत्थर, शौच कर रहे हैं, थूक रहे हैं, इससे ज्यादा क्या खराब हो सकता है?
वो तो गलत है। हाँ, बिल्कुल गलत है ये तो, इसकी तो पूरी दुनिया निंदा कर रही है और सब लोग निंदा कर, करनी भी चाहिए और इस पर कानूनी कार्रवाई होनी भी चाहिए, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, चाहे किसी, चाहे ये, ये प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि आप लोगों को डिफेंसिव कर देते हैं the moment you start saying, आप मतलब आपसे नहीं, मेरा मतलब है कि वैसे डिफेंसिव हो जाते हैं।
बिल्कुल।
बट मुझे लगता है कि सलमान खान ने बड़ा अच्छा वीडियो बनाया था और इस समय हमको इकट्ठे रहना चाहिए, इस समय हमको जुड़ के रहना चाहिए, बजाय ये सोचने के कि ये अलग है, ये अलग है।
लेकिन एक लॉबी जी, एक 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 वर्ग है जी, anupam खेर, एक वर्ग है इस देश के अंदर जो सलमान खान को भी क्रिटिसाइज कर रहा है, वो आपको भी क्रिटिसाइज कर रहा है, कह रहा है ये सब आप भक्त हो गए हैं और भक्ति से काम नहीं चलेगा, नरेंद्र मोदी ने और इस सरकार ने इतना बेहतरीन काम नहीं करा है।
जी ये अब ये तो ये ये देखिए, इनके लिए मैंने बड़ा अच्छा नाम सोचा है कि अगर सलमान खान भक्त है, मैं भी भक्त हूं, जो भी देश के बारे में अच्छी बात करता है, तो ये वर्ग तो कमबख्त है, इनको कमबख्त बुलाना चाहिए फिर, क्योंकि इनकी पूरी जिंदगी इसी में निकल जाएगी कि कैसे हम जो हैं, जो वर्ग देश के बारे में सोचता है, देश का भला सोचता है, उनकी बुराई करके, उनको सोशल मीडिया पे बुरा भला कह के।
जी।
अभी मैं गीता फोगट का मैं वीडियो देख रहा था।
सिर्फ बुराई नहीं करते तो गाली देते हैं,
हाँ जी,
ये बुराई का करते हैं तो गाली देते हैं।
हाँ तो देने दीजिए ना, जो चीज हम नहीं लेते वो वापस उनके पास चली जाती है। हमको तो ये सिखाया गया हमारे घरों में, जो चीज हम नहीं लेते हैं अगर वो नहीं लेते हैं तो वापस उनके पास चली जाती है।
खेर साहब
तो मैं अभी वो गीता फोगट का वो देख रहा था वीडियो, बड़ी दमदार लड़की है, उसने कितने दमदार तरीके से बोला है कि मेरे को आप रोक नहीं सकते हैं। तो ऐसे मौके पर हम किसी वर्ग के नहीं हैं, हम भारतीयों की तरह बिहेव कर रहे हैं, हम अपने देश की तरह बिहेव कर रहे हैं, हम सभ्यता की तरह देश कर रहे हैं, हम लोगों का उद्धार कर रहे हैं, हम thank you कर रहे हैं। करोड़ों की मात्रा में लोग आते हैं, मोमबत्ती जलाते हैं, बत्तियां बजाते हैं, वो लोग तो तुच्छ हैं। आप उन तुच्छ लोगों की तरफ अमीश इतना ध्यान देते क्यों हैं? आपने अभी एक ट्वीट किया कि मैं आपके शो पर आने वाला हूं, मैंने इतनी ज्यादा ट्रोलिंग देखी आपकी कि मैंने कहा माय गॉड, इतनी नफरत। तो ये तो डिपार्टमेंट है, ये डिपार्टमेंट वाले बैठते हैं, अब इनको लगता है ये ऑर्गेनाइज्ड हैं, ये भर सुनिए, एक शेर सुनाता हूं मैं आपको अमीश, उम्र भर अपने ही एक शेर सुनाता हूं, मेरे के साथ तो बहुत साल हो, ये तो उम्र भर अपने ही गिरेबां से उलझने वाले, उम्र भर अपने ही गिरेबां से उलझने वाले, तू मुझे मेरे ही साये से डराता क्या है।
नहीं, बिल्कुल ये तो ऑर्गेनाइज्ड हैं, इनमें से कुछ मलेशिया और पाकिस्तान के साथ भी जुड़े हुए हैं, लेकिन परिवार कहता है कि अपना ध्यान रखो, मैं ऑफिस आता हूं, अपनी टीम के साथ बैठता हूं, बाहर जाता हूं। जी जी,
तो आप बिल्कुल इसकी चिंता मत करिए, आप बिल्कुल इसकी फिक्र मत करिए। सच वो दिया है जिसे अगर पहाड़ की चोटी पर भी रख दिया जाए तो चाहे रोशनी कम करे लेकिन दिखाई बहुत दूर से देता है। तो इस समय हम सबको साथ में आना चाहिए, हम सबको दुनिया का, दुनिया में एक हमने एग्जाम्पल बनाया है। आज सब भारतीयता का, भारतीय लोगों को हमारे देश की तारीफ कर रहे हैं। हमारा विकसित, पूरा पूरी तरह से विकसित देश नहीं है वो, अमेरिका, इटली, इन जैसे इतने जैसे देश, स्पेन, इनको हम दे भेज रहे हैं दवाई, हम भेज रहे हैं, इनकी हेल्प कर रहे हैं।
इटली, स्पेन,
इससे बड़ी फक्र की बात हमारे लिए और क्या हो सकती है? तो कहां आप इन लोगों के झंझटों में पड़े हुए हैं अमीश, छोड़िए इनको परे, इनको भूल जाइए।
नहीं नहीं जी, आप, क्योंकि आप बॉलीवुड से हैं।